अस्सलाम वालेकुम, good morning friends, welcome back to my channel. दोस्तों मैं SHAHEEN HASAN आपकी दोस्त आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत सारे ऐसे सवाल दोस्तों जो कि अभी भी हमारे फाउंडर्स के लगातार हमारे पास आ रहे हैं और उनके जवाब दिए हमें गुरस्मिंदर सर ने। तो दोस्तों वीडियो में आखिर तक ज़रूर बने रहिएगा ताकि हम इन सभी सवालों पर चर्चा कर सकें। और दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। सो फ्रेंड्स बात करते हैं, हमने हमारे एक फाउंडर का जो क्वेश्चन है वो ये आया है कि 18/11/2021 में उन्होंने अपनी आईडी का रजिस्ट्रेशन किया किया था। उनका कहना यह है कि उनकी आईडी का पैसा भी कट गया है और आईडी का रजिस्ट्रेशन भी शायद हो गया है, लेकिन वहाँ पर कुछ वो खोल नहीं पा रहे हैं, ना वो अपना लॉगिन कर पा रहे हैं। तो बताइए क्या करना है। उनका कहना ये भी है कि दोस्तों उन्होंने जो है सपोर्ट में भी मेल डाला है, लेकिन इस बात को करीब करीब 7 से 8 महीने हो चुके हैं। और अब उनका कहना ये भी है कि गूगल जो है वो बता रहा है कि उनका जो जीमेल अकाउंट है वो ठीक नहीं है, यानी कि वहाँ भी कुछ ना कुछ इशू है। तो अब दोस्तों दोनों ही कन्फ्यूज़न है कि वो सपोर्ट में मेल डालें या जो है वो गूगल से बात करें तो वो क्या करें। तो एक्चुअल में जो रीज़न आ रहा है यहाँ पर निकल करके उसका ये है कि आप गूगल में जो है आप अपनी दूसरी किसी आईडी पर देखिए कि आप अगर उसको ट्रांसफ़र करा सकते हैं। दूसरी चीज़ ये बताइए गुरस्मिंदर सर ने कि आपको जो है दोबारा से आप एक बार जो है सपोर्ट में मेल डालिए, क्योंकि जो 8 महीने पहले का डाटा है सपोर्ट का वो सारा वहाँ से उन्होंने डिलीट कर दिया था। अब जो सारा इकोसिस्टम के बाद सारा डाटा नया उनके पास है, तो अगर आप दोबारा से मेल डालेंगे तो उनको वो मेल देखेंगे और आपको रिप्लाई ज़रूर करेंगे। अभी दोस्तों हमारे बहुत सारे फाउंडर्स का ये सवाल आ रहा है, सवाल क्या इनफैक्ट ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं लोगों के साथ कि उनके जो ब्लेसर्स हैं उन्होंने पैसा तो ले लिया है लेकिन आईडी ग्रीन नहीं की है। किसी के ब्लेसर ने आईडी उनको फेक बना के दे दिया कि अब वो उसको लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, तो और पैसा भी ले चुके हैं। कई लोगों ने क्या करा, एक एक आईडी का बीस बीस हज़ार रुपये ले लिया और अभी तक भी उनकी आईडी जो है फेक बना के उनको दे दी है, लेकिन अब ना तो आईडी खुल रही है, ना पासवर्ड मिल रहा है उसका, और ना ही उस बंदे का फ़ोन मिल रहा है। तो जो भी उनके ब्लेसर हैं, जो भी लोग ऐसा कर रहे हैं, तो दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त मतलब स्ट्रिक्टली मिस्टर ऐश जो है एक्शन लेने वाले हैं। तो आप समझ सकते हैं अभी बैक ऑफिस में आप लगातार देख रहे हैं कि आईडीज़ जो है वो कम होती जा रही हैं, यानी कि जो फाउंडरशिप पोजीशन है आप वहाँ देख रहे हैं डे बाय डे कम हो रही है। इसके लिए दोस्तों बताया गुरस्मिंदर सर ने कि ऐसे लोगों की जो है फेक लोगों की लिस्ट बनाई जा रही है जो कि आईडी उनकी टर्मिनेट कर दी जाएंगी, और स्पेशल रिक्वेस्ट पे मिस्टर गुरस्मिंदर सर भी जो है मिस्टर ऐश को भेजने वाले हैं कि ये लोग जो हैं इस तरह के काम कर रहे हैं तो उनकी डेफिनेटली यहाँ से आईडी टर्मिनेट होगी। और किसी प्रूफ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि अगर कोई हमारे फाउंडर कह रहे हैं कि उनके साथ ऐसा हुआ है तो डेफिनेटली हुआ होगा, वरना कोई अननेसेसरी ऐसे किसी को भी नहीं बोलेगा। लीजिए एक और आपको मैं केस बता देती हूँ। एक हमारे फाउंडर हैं, उन्होंने किसी का बहुत सारे लोगों का पैसा ले करके अपनी 11 आईडीज़ बना ली हैं। अब आप सोचिए क्या करना है ऐसे लोगों का, मतलब क्या उन्हें लग रहा है कि कंपनी को पता नहीं चलेगा किसकी किसकी आईडी लगी है, 11 आईडी एक ही अकाउंट की हैं या अलग अलग या एक ही फ़ोन नंबर से हैं या किस मेल से हैं, सब कुछ दोस्तों, क्योंकि आपको पता है मिस्टर ऐश के पास जो है आईपी ट्रैकर है। जब हमारे लिए वो ट्रैकर यूज़ कर सकते हैं, उनके पास तो पिछले दो साल से ट्रैकर है, वो सब कुछ फाइंड आउट कर लेंगे किसकी आईडी है, कौन इस तरह का काम कर रहा है। दोस्तों, आप लोगों का पैसा लेकर के अपनी आईडी लगा रहे हैं, कितना गलत काम कर रहे हैं, मतलब आप सोचिए क्या फ़ायदा हो रहा है इन सब चीज़ों का। सो प्लीज़ आप सभी अलर्ट हो जाइए कि इस तरह की अनएथिकल चीज़ों को जो है बिल्कुल पूरी तरह से बंद कर दीजिए। और जिसने जिसका पैसा लिया है, किन्हीं की आईडी आप लोगों के पास है, ब्लेसर्स के पास, तो प्लीज़ अपने जो आपके डाउनलाइन है उन लोगों को जो है उनका आईडी रिटर्न कर दीजिए, उनका पासवर्ड दे दीजिए, उन्हें बैठ के सिखाइए, उनको थोड़ा हेल्प कीजिए, क्योंकि आपको पता है onpassive ह्यूमैनिटी के लिए बन रही है और आप लोग यहाँ पर जो है अगर इस तरह से चीट कर रहे हैं तो आपको पता है यहाँ से ना सारा करप्शन ख़त्म होने वाला है और बहुत जल्दी होने वाला है, आप ये भी देखते जाइए। और एक और बात है दोस्तों, आप सभी समझिए इस चीज़ को कि सबसे ज़्यादा इस तरह के जो इश्यूज़ आ रहे हैं कि पैसा ले लिया, आईडी नहीं लगाई, फेक आईडीज़ बना दी, या फिर ग्यारह आईडी जैसे मैंने अभी आपको बताया, उन्होंने अपनी फैमिली की ग्यारह आईडीज़ लगा ली या अपनी पर्सनल खुद की, लेकिन लोगों के पैसे से लोगों की आईडीज़ नहीं बना के दी। तो दोस्तों इस तरह के जो भी इश्यूज़ आ रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ इंडिया में आ रहे हैं कि पैसा लेके भाग गया हमारा, या छः महीने पहले उन्होंने पैसा दिया था, अब तक आईडी नहीं मिली, वट इस तरह के जो भी इश्यूज़ हैं तो इंडिया में ही क्यों आ रहे हैं? यानी कि इंडिया में करप्शन ज़्यादा हो रहा है, इसका मतलब तो ये हुआ। अपने लेवल पर जो है ये आप इस मसले को सॉर्ट आउट कीजिए, अपने ब्लेसर के साथ बैठिए जिसको आपने पैसा दिया है, क्योंकि देखिए यहाँ पर कंपनी का बेसिकली कोई रोल नहीं है कि कंपनी आपको ये सॉर्ट आउट करके दे, लेकिन हाँ कंपनी इतना एक्शन ज़रूर ले सकती है कि जिन लोगों ने ऐसा किया है उनकी आईडी को हंड्रेड परसेंट वो टर्मिनेट कर सकती है। तो अपने बिहाफ पर बैठ करके आप लोग आपस की अंडरस्टैंडिंग के साथ इस मसले को हल कीजिए, वरना आने वाले टाइम में जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ जाएंगी दोस्तों। फिर ये फाउंडर टू फाउंडर प्रॉब्लम्स हैं, तो इसको साथ में बैठ के ही सॉर्ट आउट कीजिए। दूसरी चीज़ ये आप सभी जानते हैं कि मिस्टर ऐश जो है बिल्कुल इस तरह से काम कर रहे हैं, उनका कहना ही है we are reshaping the world. वो पूरी दुनिया की लाइफ को जो है वो चेंज करना चाहते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल दिया था, अभी आप सभी ने देखा मुन्ना भाई, यानी कि मुन्ना भार बंजारा का जो एग्जाम्पल आप सबने देखा कि किस तरह का वो बंदा है, वो सिर्फ कूड़ा उठाने वाला बंदा है, बॉटल्स जो रेलवे ट्रैक पे मिलती हैं खाली खाली फेंक देते हैं लोग, उस बंदे को अगर आप सोचिए कि इसकी लाइफ चेंज होने का सवाल है यहाँ, और हम इतने लोगों की लाइफ हमारे हाथों में है, अगर हमने उनको एक अपॉर्चुनिटी दी है अपने थ्रू और वो हम वापस उनसे ले रहे हैं, तो ये बहुत गलत है दोस्तों। यहाँ पर ह्यूमैनिटी के लिए काम हो रहा है, तो प्लीज़ आप सभी लोग अलर्ट हो जाएं, इस बात को बार बार बोला जा रहा है। और मेरे ख्याल से कितने वेबिनार्स इस पे हो चुके हैं कि कोई भी इस तरह के फेक पीपल मत बनिए कि आपकी आईडी को कोई भी नुकसान हो। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, ताकि ये इन्फॉर्मेशन सब तक पहुँच जाए। So thank you so much, bye bye, take care.